दोस्तों, अमेरिका में नौकरी करने का ख्वाब देखने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है। अब आपको अमेरिकी वीजा के लिए लंबा इंतजार करने की जरूरत नहीं है। आपको बता दें कि US citizenship and immigration services की नोटिस के अनुसार 2024 H1B cap के लिए रजिस्ट्रेशन 1 से 17 मार्च तक खुला रहेगा। इस दौरान आप वीजा अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन H1B registration service का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सर्विस के तहत आप रजिस्ट्रेशन पूरा करके सबमिट कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको $10 यानी करीब 815 रुपए रजिस्ट्रेशन फीस की पेमेंट करनी होगी। ऐसे करें H1B visa के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। दोस्तों, रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन करने के लिए एक माई USCIS खाता बनाएं। आवेदक को $10 की नॉन रिफंडेबल राशि का भुगतान करना होगा, जो हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। ये है लिंक। जो लोग अपना रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उन्हें रजिस्टर्ड अकाउंट का उपयोग करना होगा। नया अकाउंट बनाने की प्रक्रिया 21 फरवरी को दोपहर से शुरू हुई थी। खाता बनाने के बाद प्रतिनिधि किसी भी समय अपने खातों में क्लाइंट को जोड़ सकते हैं। हालांकि क्लाइंट्स की जानकारी दर्ज करने के लिए प्रतिनिधियों और रजिस्टर करने वालों को 1 मार्च तक इंतजार करना होगा। बाद में उन्हें हर एक क्लाइंट के लिए $10 का पंजीकरण शुल्क जमा करना होगा। अंतिम भुगतान तक अकाउंट के माध्यम से ड्राफ्ट के रूप में जानकारी को एडिट करना, तैयार करना और स्टोर करना संभव होगा। अधिसूचना में कहा गया है कि अमेरिकी सरकार 31 मार्च तक खाता धारकों को अंतिम चयन के बारे में सूचित करेगी। अप्रूवल मिलने के बाद आवेदकों को USCIS को अपनी फॉर्मल और डिटेल H1B petition प्रस्तुत करनी होगी, जो 90 दिनों में पूरी होनी चाहिए। दोस्तों, अमेरिका में हाई स्किल्स टैलेंट की मांग को पूरा करने के लिए भारतीय और अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनी H1B visa का इस्तेमाल करती है। इस वीजा का सबसे ज्यादा फायदा भारतीय उठाते हैं। हर साल जारी किए जाने वाले नए वीजा में लगभग 70% वीजा भारतीयों को मिलता है। हाल के सालों में अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनियों को ये वीजा सबसे ज्यादा मिले। हालांकि अब देखना होगा कि पिछले कुछ महीनों में अमेरिकी टेक सेक्टर में हुई बड़े पैमाने पर छंटनी से इस साल के H1B visa की मांग में कमी आएगी या नहीं। आपको बता दें कि H1B cap subject application में सीधे हर कोई अप्लाई नहीं कर सकता। इस अमेरिकी वीजा के लिए सिर्फ वो ही लोग अप्लाई कर सकते हैं जिन्हें H1B registration process के दौरान सिलेक्ट किया गया है। इसमें वो एलिजिबल बेनिफिशियरी भी शामिल हो सकते हैं जिन्हें एडवांस डिग्री में छूट दी गई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनता की आवाज।
जनता की आवाज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं।